Hi guys, welcome to creating wealth. तो चलिए बात करते हैं कुछ और स्टॉक्स के बारे में, कैसे जो है उनके रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे KPIT की। क्वार्टर एंडेड परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार जो है आती हुई दिख रही है वाई ऑन वाई लेवल पे। क्यू ऑन क्यू लेवल पे इतनी खास ज़्यादा नहीं है, न्यूट्रल साइड में देखेंगे आप। और ईयर ऑन ईयर और ईयर ऑन ईयर लेवल पे अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है। मार्जिन्स भी कहीं ना कहीं जो है सस्टेन करते हुए दिख रहे हैं। दो रुपये पैंसठ पैसे का इन्होंने जो है डिविडेंड दिया है। GHCL की परफॉर्मेंस अगर आप देखें, इनकम में हल्की फुल्की बढ़त है और प्रॉफिट में देखेंगे तो गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन ईयर एंडेड लेवल पे इनकी परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है, क्योंकि एक दो क्वार्टर्स इनके काफ़ी शानदार जो है गए हैं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं ईयर एंडेड जो है बचा हुआ एरिया है। इबिटा मार्जिन्स भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं इनकी जो है अपसाइड देखने को मिल रही है। साढ़े सत्रह रुपये का इन्होंने भी जो है डिविडेंड दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं देखेंगे क्वार्टर एंडेड लेवल पे इनकी जो है परफॉर्मेंस कुछ खास आती हुई नहीं दिख रही है। बात करते हैं एपकोटेक्स इंडस्ट्री की। बहुत ही अच्छा खासा चला हुआ ये स्टॉक अब कहीं ना कहीं क्यू ऑन क्यू लेवल पे एक ठीक ठाक से रिजल्ट लाता हुआ दिखा है, दोबारा से एग्रेसिव होता हुआ दिख रहा है, लेकिन ईयर एंडेड लेवल पे आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ खास जो है परफॉर्मेंस अच्छी देखने को नहीं मिल रही है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा स्टॉक रुकेगा ज़रूर, बाद में फिर जो है ये चलना शुरू करेगा। इबिटा मार्जिन भी अगर आप देखेंगे तो इनके जो है डाउन जाते हुए दिख रहे हैं। साढ़े तीन रुपये का इन्होंने भी जो है डिविडेंड दिया है। Anand Rathi Q on Q level पे दोबारा से जो है ये पिछड़ता हुआ दिख रहा है स्टॉक, लेकिन आप देखेंगे quarter ended Y on Y level पर परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार गई है। ईयर एंडेड परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, इबिटा मार्जिन सस्टेन कर रहे हैं। और Aarti Drugs की अगर बात करें तो Aarti Drugs में कहीं ना कहीं देखेंगे क्वार्टर एंडेड जो लेवल है इनके कहीं ना कहीं सुधरते हुए दिख रहे हैं दोबारा से। ईयर एंडेड परफॉर्मेंस भी अगर आप देखेंगे इनकम जो है प्रॉफिट में आ चुकी है और मतलब बढ़ती हुई दिखी है। एंड प्रॉफिट में अगर आप देखेंगे तो थोड़ी सी गिरावट है, एक करीब करीब 23-25% के आसपास की जो है डाउन साइड देखने को मिल रही है। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है आने वाले एक दो साल के अंदर ये स्टॉक भी जो है दोबारा से बढ़त दिखाता हुआ दिखेगा। इबिटा मार्जिन्स भी जो है कहीं ना कहीं इनके दोबारा से बढ़ते हुए दिखेंगे। तो इन ओवरऑल इन सारे स्टॉक्स में अगर बात करी जाए तो सबसे बढ़िया जो रिजल्ट है वो है KPIT का, और दूसरा जो रिजल्ट जो कहीं ना कहीं थोड़ा सा और बढ़ता हुआ दिख रहा है, आगे सुधरता हुआ दिखेगा, उसमें Aarti Drugs को आप ले सकते हैं। हालांकि ये सारे के सारे स्टॉक्स काफ़ी अच्छे हैं, ध्यान रखना चाहिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए स्टॉक्स के रिजल्ट्स के साथ में। Thank you for watching this video.